हलो इस्टुडेंट अगर आपके पास में समय और कार्ट से रिलेटेड इस परकार का कोई कुछा नाता है रेशे की लिखा है यदि A प्लस B किसी काम को 20 दिन में तथा B प्लस C उसे 24 दिन में और A प्लस C उसे 30 दिन में समाप्त करते हैं करता 20 काम को करता A B जूर करके ठीक है बात समझेगा और इसी प्रकार से B प्लस C जो है वो एक काम को कितने दिन में कर रहा है एक काम को 24 दिन में कर रहा है और A प्लस C जो है यहाँ पर उस काम को क्या कर रहा है 30 दिन में कर रहा है तो कह रहा है कि A प्लस B प्लस C उस काम को कित बार है तो क्या हो जाएगा 2C हो जाएगा और यहाँ पर देखे क्या जाएगा एक बटा 20 प्लस एक बटा 24 प्लस एक बटा 30 हो गया अब इस्टुडेंट यहाँ पर दो कामन ले लिजिए तो यहाँ पर क्या जाएगा A plus B plus C जिसकी value हमको निकालनी है और यहाँ पर वही काम फिर से करना पड़ेगा LCM लेना पड़ेगा तो 20, 24 और किसका निकालना पड़ेगा बताओ जल्दी से 20, 24 और यहाँ पर 30 का निकालना पड़ेगा तो आप चाहो तो यहाँ पर देखे क्या हो जाएगा ठीक है देखे 2 से करेंगे तो 2 दहमा हो जाएगा 12 आगया यहाँ पर 15 बचा 2 से काटा 5 बचा यहाँ 6 बचेगा यहाँ पर 15 आगया यहाँ 2 से देखेंगे तो यहाँ पर केवल 6 कटेगा, 2, 3, 6, यहां पर 15 आ गया, अब 5, देखे, 3 से काटेगे, तो यह तो 5 तो नहीं कटेगे, लेकिन 3, 5, 15, पांच से काटेगे, तो यह एक हो जाएगा, यह तो एक पहले से था, यह भी एक हो गया, तो student यहां पर देखे, कितना आ गया, देखे, 3, 2, 6, 2, 12, और बांगनी 10, 12, दहमा 120, तो यहां पर LCM आ गया 120, अब यहां पर देखे, कितनी बार जाएगा, इसको इससे डिवाइड करेंगे, तो student 6 बार जाएगा, 24 से इसको डिवाइड करेंगे, तो देखे, कितनी बार जाएगा, ठीक है, अगर आप 24 से इसको डिवाइड करते हो, 120 को 24 से डिवाइट करते हो तो 12 दूनी 24 उपर बचा 10 और 25 पांच बार गया है तो यहाँ पर 5 लिखेंगे और 3, 4, 12, 4 बार गया तो 6, 4, 10, 5, 15 तो यहाँ पर आगया 15 बटे 120 ठीक है student तो अब एक काम करते हैं यहाँ पर यह है यह भी उधर चला जाएगा तो यहाँ पर देखें A प्लस B प्लस C बराबर आजाएगा 15 बटे किवना हो जाएगा दो गुडे इधर गुडे में इधर जाएगा भाग में हो जाएगा दो गुडे 120 आप करेंगे 3 पचे देखें ध्यान दीजेगा काटना चाहें तो काट लें ठीक है 3 पचे 15 और 3 चोको 12 यहाँ 40 आ गया ठीक है और 5 पानट 40 हो गया तो इस्टूडेंट देखें क्या आ गया एक बटा 16 आ गया तो इस्टूडेंट A प्लस B प्लस C उस काम को कितने दिन में करेगा 16 दिन में करेगा उलट के लिख देना होता पलट के लिख देना होता है तो सन में आ गया हो गया अब इसी में कभी भी आपसे कोई कुश्चन पूछ ले कि A अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा तो इस्टूडेंट यह वाला चीज आपको इसमें से घटाना होगा अर्थात क्या करना होगा कि A प्लस B प्लस C से आपको किसको घटाना है किसको अगर किसका पूछ रहा है कि A अकेला कितने इम करेगा तो B और C को घटा दीजी इसमें से ठीक है तो A प्लस B प्लस C की बेलू तो आगया है एक बटा 16 है और इसकी बेलू B प्लस C की बेलू देखो कितना है एक बटा 24 है और इस्टुडेंट घटा दीजीए तो देखिए यहां पर घटा होगे तो देखिए क्या आएगा B से B कर जाएगा C से C तो A बच जाएगा तो जो आएगा एंसर हो जाएगा इसी तरह अगर माली जे B पूछता है तो B पूछेगा तो आप C और A वाली को घटा देगे इसमें से तो आपका यह आजाएगा उसमें तो अगर यह वीडियो अच्छे समझा गया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करतें लाइक करतें, सेर करतें और बिल आइकन की बटन को अवस्त दबा दे थांक्यू